नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी नई वीडियो में। अभी अभी रक्षाबंधन का त्योहार बीता है और आज है रक्षाबंधन का अगला दिन। तो आज हम आपके लिए कुछ ऐसा लेकर आए हैं जिसके बारे में सुनकर आप वहां जाना तो दूर, वहां जाने के बारे में सोचना भी छोड़ देंगे। जी हाँ, आपने सही सुना। ये वीडियो देखने के बाद आप उस जगह जाने से कतराएंगे और सौ क्या हजार बार सोचेंगे। वैसे तो हमारा देश संस्कृति की पहचान के लिए पूरे विश्व में मशहूर है, लेकिन यहाँ कुछ ऐसे अनसुलझे रहस्य छिपे हुए हैं जिसे सुनकर लोग हैरान रह जाते हैं। अच्छा छोड़िए, बात को गोल गोल घुमाकर समझाने से अच्छा है डायरेक्ट पॉइंट पर आते हैं। हमने जिस जगह की इतनी तारीफें की हैं, मतलब बताया है, वो जगह जालौन में है। देश में कई स्थलों की अलग-अलग मान्यताएं हैं। कई जगह ऐसी भी हैं जिनकी मान्यताएं काफी विचित्र हैं। कुछ ऐसी ही अजीब मान्यता है जालौन के कालपी के इस मीनार की, जिसे lanka minar के नाम से जाना जाता है। कालपी की यह मीनार लगभग 210 फीट ऊंची है। मान्यताओं के मुताबिक lanka minar में भाई-बहन एक साथ नहीं जा सकते। दरअसल मीनार के ऊपर तक जाने के लिए सात परिक्रमाओं से होकर गुजरना पड़ता है। हिंदू धर्म के अनुसार भाई-बहन के द्वारा ये नहीं किया जा सकता, क्योंकि सात परिक्रमाओं का संबंध पति-पत्नी के साथ फेरों के रिश्तों की तरह माना जाता है। इसी वजह से lanka minar के ऊपर भाई-बहन का जाना पूरी तरह से प्रतिबंधित है। इतिहासकार अशोक कुमार बताते हैं, lanka minar का इतिहास लगभग 200 वर्ष पुराना है। ये दिल्ली के qutb minar के बाद की दूसरी ऊंची मीनार है। इसका निर्माण गुड़, दाल, कौड़ी व अन्य सामग्रियों से किया गया है। मीनार का निर्माण वकील बाबू मथुरा प्रसाद निगम ने कराया था। अच्छा, एक बात बताइए, क्या आपने सोचा कि इस मीनार का नाम lanka minar क्यों पड़ा? इसके पीछे की कहानी भी दिलचस्प है। दरअसल मथुरा प्रसाद रामलीला में रावण का किरदार निभाते थे। सालों तक इस काम को करने की वजह से उनकी पहचान इस नाम से जुड़ गई थी। यही वजह है कि उन्होंने lanka minar बनवाई। अठारह सौ सत्तावन में निर्मित इस मीनार को बनाने में उस वक्त एक लाख पचहत्तर हजार रुपए से ज्यादा का खर्च आया था। इस परिसर में एक शिव मंदिर भी है, जिसे इस तरह बनवाया गया है कि रावण को हर पल भोलेनाथ के दर्शन होते रहें। यहाँ सौ फीट के कुंभकर्ण और पैंसठ फीट ऊंचे मेघनाथ की प्रतिमाएं भी लगी हुई हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी वीडियो, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को subscribe करें।